जम्मू-कश्मीर के लेफ्टिनेंट गवर्नर Girish Chandra Murmu ने अपने ओहदे से इस्तीफा दे दिया था। राष्ट्रपति ने उनका इस्तीफा मंजूर कर लिया है। मुर्मू ने 31 अक्टूबर 2019 को जम्मू-कश्मीर के पहले लेफ्टिनेंट गवर्नर के रूप में काम संभाला था। वो उन्नीस सौ पचासी बैच के गुजरात काडर के आईएएस अफसर हैं। नरेंद्र मोदी जब गुजरात के मुख्यमंत्री थे तो GC मुर्मू उनके चीफ सेक्रेटरी थे। सूत्रों का कहना है कि लेफ्टिनेंट गवर्नर और चीफ सेक्रेटरी VBR सुब्रमण्यम के बीच टकराव से दिक्कतें आ रही थी। एलजी के तौर पर मुर्मू सभी बैठकें, उन्होंने अपनी बैठकें अपने दफ्तर में करनी शुरू कर दी और फाइलें भी अपने दफ्तर मंगाने लगे थे और जो चीफ सेक्रेटरी है उनको सिर्फ कार्रवाई के लिए नोट भेजते थे। इंडियन एक्सप्रेस को दिए गए एक इंटरव्यू में GC मुर्मू ने कहा था कि जम्मू-कश्मीर में बेमियादी राष्ट्रपति शासन नहीं रह सकता, इसलिए चुनाव ज़्यादा दूर नहीं है। लेफ्टिनेंट गवर्नर के इस बयान पर चुनाव आयोग ने ऐतराज़ जताया था। मुर्मू जम्मू-कश्मीर में 4जी इंटरनेट पर दिए गए बयान को लेकर भी विवादों में आए थे। उन्होंने कहा था कि राज्य में 4जी बहाल करने में कोई समस्या नहीं होगी, जबकि सुप्रीम कोर्ट केंद्र सरकार सुप्रीम कोर्ट में केंद्र सरकार कह चुकी है कि अभी 4जी के लायक हालात नहीं है। मेरे साथ हैं प्रोफेसर एम एम अंसारी। आप भारत सरकार के इंटरलोक्यूटर रहे हैं जम्मू-कश्मीर के मामलों के और जम्मू-कश्मीर के मामलों की गहरी जानकारी रखते हैं। अंसारी साहब, बहुत शुक्रिया हमेशा की तरह अपना वक्त हमें देने के लिए। मेरा पहला सवाल आपसे ये है कि GC मुर्मू जो हैं उन्हें अचानक इस्तीफ़ा देना पड़ा।
Thank you.
माना जा रहा है कि उनके बयान और जो आज़ाद तरीके से काम करना उन्हें भारी पड़ गया। क्या यही वजह है या कोई और वजह हो सकती है आपकी निगाह में?
देखिए, जो आपने बातें बताई वो वजह तो खैर है ही अपनी जगह पे, लेकिन jammu and kashmir के लिए कोई नई बात नहीं है। पहले भी दो दफ़ा ऐसी तरह के कुछ ऐसे हालात पैदा हुए जिसमें गवर्नर्स को ऑल ऑफ सडन जो है वो छोड़ना पड़ा। और आपको याद होगा पिछली दफ़ा बीजेपी और पीडीपी की जो अलायंस थी वो भी एब्रप्टली इसी तरह से ख़त्म हुई। तो सेंटर जो है पूरी तौर से कंट्रोल करती है और अपनी मर्ज़ी से चलाती है। हालांकि मुर्मू जो है एडमिनिस्ट्रेटर थे, एक साल उनको हो गया था, लेकिन वहाँ पे कोई ज़मीनी हालात जो है बदले नहीं। आपको मालूम है कि तमाम पॉलिटिकल लीडरशिप जो है वो अब भी डिटेन्ड है और वो उसको ओपन प्रिजन कहते जा रहे हैं। और दूसरी ये कि पीस और डेवलपमेंट के हवाले से अगर हम बातें देखें या कश्मीरी पंडितों के रिहेबिलिटेशन की बात करें तो उसमें भी कोई कोई खातिर ख्वाह चेंज नहीं आई। तो जो लेफ्टिनेंट गवर्नर मुर्मू ने जो बात कही और वो कोई बात ऐसी नहीं कही जो लोगों को नापसंद हो। जैसे उन्होंने कहा कि 4जी को बहाल होना चाहिए, और इसलिए कि सुप्रीम कोर्ट ने भी कहा है कि ये Access to latest internet facilities is a fundamental right. और जबकि सरकार कहती है कि वहाँ वार लाइक सिचुएशन है, जब वार लाइक सिचुएशन है तो आखिर मिस्टर मुर्मू ने एक साल में वहाँ पे किया ही क्या? दूसरी बात ये कि उन्होंने जब कहा कि ये इलेक्शन होनी चाहिए, तो मैं समझता हूँ कि कोई भी जो एक आला अफसर है, एक एडमिनिस्ट्रेटर है, और हमने तो अक्सर सीनियर आर्मी ऑफिसर से भी ये बात सुनी है कि कश्मीर का मसला जो है पॉलिटिकल है, आर्मी और सिक्योरिटी फोर्सेस तो बहुत हद तक अगर कहीं एग्रेशन हो रहा है, कहीं बॉर्डर पे इशू है तो वो उसको टैकल कर लेंगे। हमारी आर्मी या सिक्योरिटी फोर्सेस अपने ही लोगों को मारने के लिए नहीं है।
जी।
तो मैं नहीं समझता कि मुर्मू ने कोई ऐसी बात कही है जो गैर मुनासिब हो।
जी।
हाँ, लेकिन सेंट्रल गवर्नमेंट शायद इस तरह की बातें पसंद करती नहीं है, इस वजह से शायद उनको हटा दिया। जी।
जी। जी, मैं आगे बढ़ता हूँ। GC मुर्मू के इस्तीफे के बाद केंद्रीय मंत्री रह चुके बीजेपी के नेता मनोज सिन्हा को जम्मू-कश्मीर का नया उपराज्यपाल लेफ्टिनेंट गवर्नर बनाया गया है। मनोज सिन्हा की छवि मोदी शाह के भरोसेमंद के रूप में रही है। मनोज सिन्हा गाजीपुर से एमपी रहे हैं और पूर्वी उत्तर प्रदेश में बीजेपी का बहुत बड़ा चेहरा है। हालांकि 2019 का लोकसभा चुनाव हारने की वजह से उन्हें केंद्रीय मंत्रिमंडल में जगह नहीं मिली थी। मोदी सरकार के पहले कार्यकाल में मनोज सिन्हा के पास रेल राज्य मंत्री और कम्युनिकेशन संचार राज्य मंत्री की जिम्मेदारी थी। उत्तर प्रदेश के 2017 के विधानसभा चुनाव में जब भारतीय जनता पार्टी को ऐतिहासिक जीत मिली थी, उस वक्त मनोज सिन्हा ही मुख्यमंत्री की रेस में सबसे आगे थे। ये बात और है कि योगी आदित्यनाथ बाद में बन गए थे, जो चुनाव भी नहीं लड़े थे, जिनका चेहरा या नाम कभी कहीं था ही नहीं। बहरहाल <clears throat> मनोज सिन्हा आरएसएस से भी जुड़े रहे हैं। मनोज सिन्हा की गिनती उन नेताओं में होती है जो मीडिया में ज़्यादा बयानबाजी नहीं करते। मनोज सिन्हा की नियुक्ति के साथ एक राजनीतिक रास्ता खुलता नजर आ रहा है। देखना होगा कि अगले कुछ दिनों में जम्मू-कश्मीर में राजनीतिक हालात किस तरह से बदलते हैं। अंसारी साहब, मैं आपसे जानना चाहता हूं कि मनोज सिन्हा को मोदी और शाह का भरोसेमंद माना जाता है। क्या मोदी सरकार एक रास्ता खोलना चाहती है, राजनीति का सियासी रास्ता खोजना चाहती है, जो मनोज सिन्हा को वहां भेजा है?
विनोद जी, मैं आपके माध्यम से मनोज सिन्हा जी को मैं बधाई देना चाहता हूँ। वो हमारी पड़ोस के गांव के हैं और वो हमारी कंस्टिट्यूएंसी से ही वो तीन दफ़ा एमपी भी चुनते आ रहे हैं, तो मैं उनको बहुत अच्छी तरह जानता हूँ। वो अलग बात है कि पिछले काफ़ी दिनों से मैं उनसे मुलाकात नहीं हो पाई है। तो मैं पर्सनली बहुत तो खुश हूँ कि मनोज सिन्हा जी अपॉइंट हुए हैं और उनकी छवि बहुत अच्छी है, वो बहुत ईमानदार हैं और बहुत अच्छा काम किया है।
जी जी।
बल्कि अभी कुछ अभी एमपी हो यानी 2019 से पहले इन्होंने हमारे गांव में जो रेलवे स्टेशन है वो उसको बनवाया।
सर, मेरा सवाल हम्म।
तो कहने का मेरा मतलब ये है कि वहाँ पे बहुत काफ़ी काम किया है डेवलपमेंट के सहारे से।
जी जी अंसारी साहब, मेरा सवाल कुछ और है।
लेकिन मैं दूसरी जो बात आपसे अर्ज करना चाहता हूँ, जो आपने सवाल उठाया है, वो ये कि ये मोदी शाह के कॉन्फिडेंस के हैं क्या, और ये क्या वहाँ पे पॉलिटिकल प्रोसेस को शुरू कर पाएंगे?
जी। जी।
मैं समझता हूँ कि ऐसा शायद मुमकिन नहीं होगा, इसलिए कि मनोज सिन्हा साहब जो है बहुत काफ़ी इंडिपेंडेंट हैं और वो अगर मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के कोई ज्वाइंट सेक्रेटरी उनको कोई डायरेक्शन देना चाहेगा या उनके बहुत सारे जो एडवाइजर्स होंगे वो अगर चाहेंगे कि उनसे जो चाहे वो करा लें, तो मैं समझता हूँ कि उनकी जो एक इंडिपेंडेंट डिसीजन मेकिंग की प्रोसेस है और अपना जो ऑब्जर्वेशन है उस पर मैं समझता हूँ कि सेंट्रल गवर्नमेंट की बहुत ज़्यादा हावी नहीं हो पाएगी।
जी जी। हम्म जी।
और ये कहना कि वहाँ पे पॉलिटिकल प्रोसेस शुरू हो पाएगा और मनोज सिन्हा साहब के ज़रिए, आई डाउट वेरी मच कि ऐसा कुछ हो पाएगा। हाँ, ये ज़रूर है कि जो डेवलपमेंट से रिलेटेड एक्टिविटीज़ हैं वो बखूबी चल पाएंगी, वो बहुत ईमानदार हैं और बहुत ईमानदार लोगों को वो सराहेंगे, उनको अप्रिशिएट करेंगे, ये तमाम चीज़ें होंगी।
जी। जी। जी जी आपने बता दिया है तो।
लेकिन हालात जो नॉर्मल हो जाए, पॉलिटिकल प्रोसेस शुरू हो जाए, आई डाउट वेरी मच।
हम्म। जी।
जी।
जी मैं आगे बढ़ता हूँ। कश्मीर के मसले पर चीन और अमेरिका ने एक साथ एक ही बात कही है, सुर में सुर मिलाया, जो भारत के लिए चिंता की बात होनी चाहिए। कश्मीर का स्पेशल स्टेटस खत्म किए जाने के एक साल पूरा होने पर चीन ने कहा कि भारत का ये कदम इलीगल और इनवैलिड, अवैध और अमान्य है। चीन ने यह भी कहा कि कश्मीर की पहले जैसी स्थिति, स्टेटस को से छेड़छाड़ को वो हरगिज़ मंजूर नहीं करेंगे। वहीं US House of Representative Committee on Foreign Affairs ने भारत के विदेश मंत्री एस जयशंकर को एक चिट्ठी लिखी है। चिट्ठी में कहा गया है कि जम्मू-कश्मीर से आर्टिकल 370 हटाने के फैसले को एक साल पूरा हो गया है, लेकिन हालात अभी तक सामान्य नहीं हुए हैं। इसी बीच जो यूनाइटेड नेशंस है, उसकी सिक्योरिटी काउंसिल है, उसके जो मेंबरान हैं उन्होंने बुधवार को कश्मीर पर एक अनौपचारिक अनऑफिशियल सेशन में चर्चा की। पाकिस्तान ने कश्मीर पर चर्चा की मांग की थी। ये मांग पिछले अगस्त से तीन बार की जा चुकी है। ये सेशन अनदर बिजनेस श्रेणी के तहत हुआ। अमेरिका, ब्रिटेन, फ्रांस और रूस ने जर्मनी की तरह बायलैटरल तरीके से मामले को सुलझाने की बात कही। रूस ने असलियत में कश्मीर मसले का हल शिमला समझौते और लाहौर डिक्लेरेशन के तहत करने की बात की। सुरक्षा परिषद, ये जो सिक्योरिटी काउंसिल, इसकी बैठक बंद कमरे में हुई थी, अनऑफिशियल थी, इसका कोई रिकॉर्ड नहीं रखा गया या ये कहें कि इसका कोई नतीजा नहीं निकला। <clears throat> मेरा आखिरी सवाल आपसे ये है कि पहले हम कश्मीर को अंदरूनी मामला कहते थे, फिर पाकिस्तान का जब दखल हुआ तो धीरे धीरे हमने मानना शुरू कर दिया कि ये द्विपक्षीय बायलैटरल मामला है। अब चीन भी बीच में आ गया है, ट्राइलैटरल हो गया है। क्या ये मामला पूरी तरह से इंटरनेशनलाइज हो गया है?
देखिए, इंटरनेशनलाइज तो ये बहुत पहले से हो गया, बल्कि जब से ये यूनाइटेड नेशन में 48 भी जब रिफ़र हुआ है तब से यूनाइटेड नेशंस के सिक्योरिटी काउंसिल के बहुत सारे रिजोल्यूशंस हैं तब से हैं। दूसरी ये कि हमारी जो कई तीन चार वार्स हो चुकी हैं और उसमें बहुत तरह के समझौते हुए हैं, जाहिर है कि ये इंटरनेशनलाइज तो हुआ है। और ख़ास करके जब पाँच अगस्त 2019 को जब एब्रोगेट किया तो ये इमीडिएटली चाइना ने एक स्पेशल मीटिंग करके यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में इस बात को रेज़ किया। तो ये मामला तब से और आज तक ये इंटरनेशनलाइज तो बहुत हुआ है और पिछले एक सालों में खूब हुआ है और हर लेवल पे डिस्कस हुआ है, बल्कि हमारी सरकार ने यूरोपियन यूनियन वगैरह के तमाम एमपीज़ वगैरह को भी इनवाइट किया और वहाँ पे विज़िट कराया। तो ज़ाहिर है ये इंटरनेशनलाइज तो चाइना और पाकिस्तान की तरफ से हुआ है और हमारी तरफ से हुआ है।
जी।
लेकिन आपने जो एक बात कही है कि ये क्या द्विपक्षीय है, ये पहले तो रहा है, हम लोग सब कहते रहे हैं कि पाकिस्तान से बातचीत करके बायलेटरली शिमला एग्रीमेंट और उसके बाद जो कुछ है हमारी अंडरस्टैंडिंग हुई उसको रिजॉल्व करना चाहिए। लेकिन अगर आज की स्थिति अगर हम देखते हैं तो आ, जो अर्स्टवाइल जो जम्मू एंड कश्मीर है उसका 45 परसेंट हिस्सा जो है पीओके है जो सॉरी पाकिस्तान के कब्ज़े में है, 20 परसेंट चाइना के कब्ज़े में है जो अक्साई चीन और शक्सगाम वैली है, और हमारे पास 35 परसेंट है जो जम्मू एंड कश्मीर है। तो अब तीनों जो ओरिजिनल जम्मू एंड कश्मीर है उसके ऑक्यूपेंट्स जो हैं वो ये तीनों कंट्रीज़ हैं, और एलएसी पे चाइना असर्ट कर रहा है अपने बाउंड्री लाइन के लिए, इसलिए कि एलएसी और न ही एलओसी ये इंटरनेशनली रिकॉग्नाइज बॉर्डर्स नहीं है। और जबकि बल्कि मैं कहूँगा पिछले साठ सालों में चाइना ने अपने लगभग 20 जो है बॉर्डर इश्यूज को रिजॉल्व किया है, जबकि भारत ने सिर्फ बांग्लादेश से जो इनक्लेव्स हैं वो एक्सचेंज करके किया है। तो ये एक इशू है। और दूसरा ये कि जब हम पाकिस्तान से भी बात करते हैं तो मैं नहीं समझता कि सिर्फ पाकिस्तान से बात करने से ये मसला हल होगा, इसलिए कि पीओके में जो इकोनॉमिक कॉरिडोर है और उसको पाकिस्तान चाइना ने उसमें काफ़ी इन्वेस्ट किया है। तो अब पाकिस्तान जो है यूनिलेटरली बिना कंसल्टेशन के चाइना के कोई मैं नहीं समझता कि डिसीजन ले पाएगा। इसलिए मैं समझता हूं कि अब ये मामला बहुत पहले से ज़्यादा गंभीर और सीरियस हो चुका है और हमारे पास जब तक ये ट्रिपार्टाइट कोई अंडरस्टैंडिंग नहीं होगी तब तक हम नहीं कर पाएंगे।
जी। जी।
इसलिए कि ये जिस तरह से ये अब कॉम्प्लेक्स हो गया है, यानी पिछले एक सालों में ये बहुत काफ़ी कॉम्प्लेक्स हो गया है।
जी सर। जी।
चाइना जो पहले हम नहीं समझते थे कि पार्टी था जम्मू एंड कश्मीर के मामले में, अब वो पार्टी बन चुका है।
जी जी अंसारी साहब।
तो मैं समझता हूँ कि इसको रिजॉल्व करने के लिए हमें चाइना और पाकिस्तान से साथ साथ बात करनी होगी।
जी। इंटरनेशनलाइज हो चुका है। जी।
और ये भी मैं कहूँगा कि इस समय मोदी सरकार बहुत सक्षम है, इनके पास एब्सोल्यूट पावर्स हैं और पॉलिटिकल स्किल और डिप्लोमेटिक स्किल्स भी हैं जिससे ये नेगोशिएट करके इसको रिजॉल्व किया जा सकता है।
जी साहब। जी जी अंसारी साहब।